Hello friends, welcome to study master. मैं हूं आपका फ्रेंड gs राय। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग haryana सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं तो आज फ्रेंड्स आप लोगों को पता होगा कि आज जो हियरिंग थी ट्वेंटी सिक्स ऑफ फरवरी, आज जब मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूं तो फ्रेंड्स आज हाईकोर्ट के अंदर जो हियरिंग थी तो उसका भी बता देता हूँ रिजल्ट क्या रहेगा। इस हियरिंग के अंदर फ्रेंड्स क्या क्या हुआ था, मतलब ये किस चीज़ के बारे में थी, वो मैं आपको पहले सारी चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। फ्रेंड्स अभी जो थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च को एग्जाम डेट अनाउंस की गई है कि इकतीस मार्च को एग्जाम होगा, तो बिल्कुल फ्रेंड्स जब शेड्यूल आ चुका है तो एग्जाम जल्दी ही आपके एडमिट कार्ड्स भी आ जाएंगे। और किसी के एडमिट कार्ड मतलब कि रजिस्ट्रेशन गुम हो चुकी है तो उसके एडमिट कार्ड कैसे फाइंड आउट करेंगे, कैसे डाउनलोड करेंगे, वो भी मैं आपको बता दूंगा जब एडमिट कार्ड की डेट आएगी कि हाँ एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लग गया, तो आप निश्चिंत रहिए। और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि जो सी सेट है वो qualifying है या मेरिट बेस्ड है, कि जो सी सेट के अंदर मार्क्स होंगे। आपको पता है इसके अंदर दो पेपर हैं, जिन लोगों को पता है, नहीं पता तो बता देता हूँ। इसके अंदर दो पेपर होंगे, एक जनरल स्टडी वन और एक सी सेट। तो सी सेट के अंदर जनरली क्या होगा, टेंथ लेवल का मैथ होगा, reasoning होगी और कुछ इंग्लिश के क्वेश्चंस होंगे। तो फ्रेंड्स इसके अंदर अभी क्या है, बहुत सारे बच्चों के यही कमेंट आते हैं, यही डाउट आते हैं कि सर जो अभी एग्जाम डेट तो आ चुकी है लेकिन जो एग्जाम है वो सी सेट का qualifying है या मेरिट बेस्ड है, सर हम किस तरह से तैयारी करें, मतलब अच्छी तैयारी करें या सिर्फ उसको क्वालिफाई करने की तैयारी करें। तो अभी जो case है उसकी हियरिंग आई है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि हियरिंग के अंदर क्या status रहा, आप लोग देख लीजिए। haryana हाईकोर्ट की साइट है, तो यहाँ पर आप जाकर सर्च कर सकते हैं, खुद भी सर्च कर सकते हैं। ये case नंबर है और 2018 case ईयर है, सर्च case. तो इसके अंदर बताना था ये case आईडी, इस पर आप क्लिक करेंगे तो पूरा जो डाउनलोड हो जाएगा, जितने भी इसकी हियरिंग हुई है, जो जो बातें हुई है। पिटीशन नेम सुरेंद्र सिंह है, respondent name state of Haryana and others, advocate Jagtar Singh Sidhu. Status अभी पेंडिंग दिखा रखा है, नेक्स्ट डेट मिल गई है छः मई 2019 की। तो फ्रेंड्स अभी आपके माइंड में ये होगा कि सर 2019 की डेट छः मई मिली, लेकिन एग्जाम तो थर्टी फर्स्ट मार्च को है। तो अभी इसके अंदर फ्रेंड्स सेम क्वेश्चन है कि अभी जो सी सेट है वो qualifying है या मेरिट बेस्ड है, अभी तक कुछ नहीं पता है। लेकिन इसका मैं थोड़ा सा आपको हिंट दे देता हूँ कि अभी जो एग्जाम लिया जाएगा, जो आपका सी सेट लिखा हुआ साफ साफ, जो नोटिस जिन्होंने पढ़ा होगा, जिन्होंने नोटिस नहीं पढ़ा तो उनको मैं बता देता हूँ कि उसके अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि जो सी सेट है वो मेरिट बेस्ड है। जब तक case का कोई सोल्यूशन नहीं आ जाता, जब तक हाई कोर्ट की तरफ से कोई ऑर्डर्स नहीं आ जाते, तब तक आप उसको मेरिट बेस्ड ही मानकर चलो। मतलब जितने ज़्यादा आपके मार्क्स आएंगे सी सेट के अंदर, उतने ज़्यादा आपके qualifying होने के चांसेस ज़्यादा हैं, प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो ऐसा मत समझिए कि सर ये मेरिट हो मेरिट बेस्ड है या मतलब कि दूसरा है कि qualifying है। तो फ्रेंड्स जब तक case की हियरिंग का कोई डिसीजन नहीं आता तब तक ये मेरिट बेस्ड ही है। तो आपको अच्छी सी प्रैक्टिस करनी है, तो आप लोग प्लीज़ प्रैक्टिस करते रहिए सी सेट की। अगर मुझसे कोई हेल्प चाहिए तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, जो भाई ये सोच रहा है कि हाँ यार सी सेट तो qualifying है, तो उसको पता चल जाए कि सी सेट qualifying नहीं है, सी सेट मेरिट बेस्ड ही है अभी तक। तो इसी खिलाफ तो case हुआ था, आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। और अगर आप लोग haryana सिविल सर्विसेज की तैयारी करें तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप लोग नीचे जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट दी गई है, वो प्लेलिस्ट देख लीजिए, उसमें आपको अच्छा मटेरियल मिल जाएगा। सारा मटेरियल की वीडियो प्रोवाइड कराई जा रही है। और कुछ वीडियो चाहिए बताओ कि haryana बजट के ऊपर वीडियो चाहिए, हिंदी के अंदर चाहिए, इंग्लिश के अंदर चाहिए, तो वो भी मैं आपको एक या दो दिन के अंदर प्रोवाइड करवा दूंगा, क्योंकि haryana बजट से दो से तीन क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। Thank you so much, take care, bye bye, God bless you all.